हे एलो स्टुडेंट्स इस वीड़ो में हम बात करेंगे ICMI का एक वेरी अर्जिन्ट रिमाइंडर जो आल सी एमे स्टुडेंट्स के लिए वेरी वेरी इंपोर्टेंट है नाव फर्स्ट अपॉल अपडेट बताऊं उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा आप मिशना कर पाएं नापडेट स्टार्ट करते स्टुडेंट्स अपडेट चेकरने के लिए ICMI का आपिसल वेबसाइट पर जाना होगा स्टुडेंट वाला सेक्शन मिलेगा just like आपको student के section पे click करना एक pop up आएगा उसे cut कर देना examination का section आएगा जैसे आप examination के section पे click करेंगे ये urgent reminder है जो कि very very important है CMA inter और CMA final June 2024 students के लिए just a reminder है आप सभी के लिए कि verification का last date students बहुत ध्याँ से सुनना अगर आप अपना जो भी result आया होगा results unsatisfy होगे आप फिर आप fail होगे होगे तीन चार पाच marks से तो आपको एक option मिलता है verification apply का निगल verification of results के लिए मतलब आप apply कर सकते हो for the verification के हाँ किसी subject में marks increase हो रहे तो आप उस subject को apply करके उसका marks increase हुआ तो आप pass हो सकते हो तो अब last date क्या है verification का अगर आप CMA intermediate का student हो तो 22nd September 2024 last date है और अगर आप CMA final का student हो तो भी 22nd September 2024 last date है अगर आप इस date तक apply कर देते हो dear students तो काफे helpful होगा आप के लिए और आप apply कर पाएंगे otherwise अगर आप 22nd September के बाद में आपके mind में प्लान आता है कि सर मुझे verification के लिए apply करना है तो यह window close जाएगा और कोई भी कुछ नहीं कर पाएगा apply करने लिए यहाँ पर आपको पर subject 250 रुपीज पे करना है अगर आपको लगे कि पाज हो रहा हूँ तो आप जो भी आपको लगता हो जितने subject में भी आप वहां से वेरिफिकेशन के लिए apply कर सकते हो यहाँ पर subject mention करना है verification के लिए यहाँ पर roll number आपका full name, course name, registration number just and pay वाले section पर पे करके आपका verify हो जाएगा 30 days के अंदर अदर आपका verification और result भी आ जाएगा जो कि इस month के end तक आने के chances है Thank you students have a great day कहीं भी कोई भी doubts है तो comment section में comment करना और अगर आप सभी YouTube channel पर नहीं हो तो please channel को like, subscribe and जो side में bell icon वाला buttons वो प्रेस कर देना Thank you students have a great day